नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल एंड हेलो एवरीवन। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि क्या आपने कभी किसी गरीब बच्चे को पैसे मांगते या काम करते देखा है? अगर आपने देखा है तो आपने क्या सोचा? इन शॉर्ट, कभी आपने ये जानने की कोशिश की कि ये बच्चे ऐसा करते क्यों? क्या आपने उन्हें पैसे देकर प्रेरित किया और काम करने के लिए, या फिर उन्हें डांट कर भगा दिया, या फिर समझदारी दिखाते हुए उन्हें समझाकर समझाने की कोशिश की कि पढ़ाई करें, काम ना करें, it's just a waste of life, it's just a waste of time. इसका जवाब तो आप और सिर्फ आप जानते हैं। हम भी देखते आ रहे हैं और आखिर कब तक देखेंगे?
And now it's a high time to do something, to do something for them and to do something for the nation. हम भी स्टूडेंट्स हैं and trust me when I say this, हम भी कोशिश कर रहे हैं कि उन बच्चों को काम करने से और मांगने से रोका जाए और शिक्षा की तरफ प्रेरित किया जाए, क्योंकि जब तक आप खुद के लिए कुछ नहीं करेंगे कोई आपके लिए कुछ नहीं कर सकता।
नमस्कार, मेरा नाम अक्षय शुक्ला है
नमस्कार, मेरा नाम प्रिंस राज है।
और हमारा फाउंडेशन है एक कोशिश, और हम बस यही कोशिश कर रहे हैं कि उन बच्चों की मदद की जाए।
prayas, और उन्हें क्वालिटी education की तरफ motivate किया जाए।
क्या आप भी हमारी तरह एक छोटी सी कोशिश कर सकते हैं? मुझे यकीन है आप कर सकते हैं, क्योंकि आपका मिनिमम एफर्ट किसी के लिए मैक्सिमम हेल्प हो सकता है। सो आप भी आगे आएं और हेल्प करने की कोशिश करें। अब आप ये सोच रहे होंगे कि हेल्प कैसे करें। आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, मेल अस। और अगर आप में से कोई स्पॉन्सरशिप के लिए आगे आना चाहता है तो ये बहुत बड़ी हेल्प होगी उन बच्चों के सर्वाइवल के लिए, उन बच्चों के वेलबींग के लिए, उन बच्चों की लाइफस्टाइल के लिए। अब आप ये सोच रहे होंगे कि डोनेट क्या करें। कुछ भी कर सकते हैं। आप पैसे डोनेट कर सकते हैं, आप कपड़े डोनेट कर सकते हैं, आप टॉयज डोनेट कर सकते हैं, स्टेशनरी डोनेट कर सकते हैं, anything you want, it's completely up to you. जो आपको लगता है उन बच्चों की survival, wellbeing, lifestyle, education के लिए इंपॉर्टेंट है, आप वो सब डोनेट कर सकते हैं। Completely up to you.
And remember, child is meant to learn, not to earn. Jai Hind.
जय भारत।